हेलो फ्रेंड्स, आज है पाँच दिसंबर 2021। आज uppsc ro ARO का पेपर था। आई होप आप सभी लोगों ने अच्छा किया होगा। इस वीडियो में हम जनरल हिंदी को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि 60 क्वेश्चन होता है। आ, ये पेपर जो है भेजा है पीयूष कुमार ने, जो कि बनारस के रहने वाले हैं, इलाहाबाद में तैयारी करते हैं। ये हमारे बेस्ट स्टूडेंट हैं। इन्होंने इस पेपर में fifty nine out of sixty correct किया है, यानी 60 क्वेश्चन में से 59 क्वेश्चन आपने करेक्ट किया है। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस कह सकते हैं। आ, आपका परफॉर्मेंस देख करके लगता है कि you are the best student, तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, डिस्कशन को हम स्टार्ट करते हैं। इस पार्ट में हम जनरल हिंदी को डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, इनमें से प्रथम का उपयुक्त विपरीतार्थी विपरीतार्थी शब्द यानी विलोम शब्द कौन सा है? तो प्रथम का हो जाता है अंतिम, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा है अनुरक्ति का विपरीतार्थी शब्द कौन सा, यानी विपरीत वर्ड कौन सा, विलोम कौन सा है? तो विरक्ति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक का विलोम पूछा गया है, तो इसका हो जाएगा प्राचीन, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गौरव का विपरीतार्थी शब्द कौन सा है? तो ये लाघव हो जाता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, लाघव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैसर्गिक का विलोम पूछा गया है, तो इसका होता है कृत्रिम, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अनुग्रह का उपयुक्त विलोम शब्द पूछा गया तो विग्रह हो जाएगा, ऑप्शन ए। सदाचार का विलोम जो होता है कदाचार हो जाता है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें पूछा गया है कौन सा सुमेलित सही है, तो अवकर्षण का अनावकर्षण हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवर्तक का विलोम हो जाएगा अनावर्तक, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अमृत का विलोम क्या होता है? विष होता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, इसमें शुद्ध बताना है कौन सा है, तो इसमें शुद्ध जो है डी ऑप्शन है, आपकी आयु 40 वर्ष है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 12, इसमें भी शुद्ध वर्ड सेंटेंस बताना है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, उस जंगल में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुंदर सॉरी सुहावना होता था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, वर्तनी में शुद्ध कौन लिखा हुआ है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी प्रामाणिक। अगला है क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, बताना है कौन सा है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, बिना टिकट यात्रा दंडनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 देख सकते हैं, इसमें भी अशुद्ध छाटना है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, याज्ञवल्क्य जो है ये गलत है, यानी बाकी सब सही है।
ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इसमें शुद्ध वर्तनी बताना है, तो कवियत्री यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर है, इनमें से शुद्ध वर्तनी चयन करना है, अनुकूल यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है, तो अधीन इसका हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, एक शुद्ध वर्तनी बताना है, तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसमें शुद्ध वर्तनी बताना है, तो परीक्षा होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कवि जो तत्काल कविता करे उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं आंसू कवि, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जिसकी आशा ना की गई हो तो इसके लिए अप्रत्याशित हो जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, बिना पलक झपकाए के लिए शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी निर्निमेष। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देख सकते हैं, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति उसको क्या कहते हैं, उसको रिक्त कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो युद्ध में स्थिर रहता हो उधे उसे युधिष्ठिर कहा जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कम बोलने वाला मितभाषी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, जो तोला जा सके वो हो जाएगा परिमेय, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसे आस्तिक कहते हैं, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। जो सब कुछ जानने वाला हो उसके लिए सर्वज्ञ कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसे विशेषज्ञ कहा जाता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, घोड़ा का उपयुक्त तत्सम पूछा गया है, तो घोटक होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गोधूल, गोधूल का तद्भव बताना है, तो गोहूँ हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री हो जाए है, तत्सम बताना है, तो ये होता है पंक्ति, ऑप्शन ए। थर्टी फोर नंबर है, करपट का जो है आ, कपड़ा हो जाएगा, option D. Question number thirty five का तद्भव बताना है, तो यौवन हो जाएगा, option D. Question number thirty six का हो जाएगा आपका, इसमें तद्भव बताना है, तो ये हो जाएगा चमचा, ऑप्शन सी। चौथा का तत्सम बताना है, चतुर्थ हो जाता है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, इसमें तद्भव बताना है, तो अंगना, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा अड़तीस का। थर्टी नाइन का निम्नलिखित में से कौन सी हस्ती, हस्ती किस शब्द का तत्सम है, तो हस्ती का होता हाथी, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है तद्भव बताना है, तो इसमें दाढ़ी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देख सकते हैं, पांडु शब्द विशेष की दृष्टि से क्या है, तो यानी ऑप्शन सी हो जाएगा, विशेषण और विशेष दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, कोई आदमी आया, इसमें क्या होगा, अनिश्चय वाचक हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है सौ गुना लंबा, ये आवृत्तिवाचक है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है, तो ये आ, हो जाएगा आपका गुणवाचक, ऑप्शन सॉरी गणनावाचक, सॉरी गणनावाचक हो जाएगा ना, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी फाइव में खेलना शब्द बना है तो खिलाड़ी हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देख सकते हैं, एक शब्द विशेषण नहीं है पूछा गया है तो अचार नहीं है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रताप सिंह का घोड़ा काला है तो ये हो जाएगा विशेष विशेषण, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें अशुद्ध वाक्य बताना है, सुंदरी लड़की, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी नाइन का देख सकते हैं, जिसकी विशेषता बताई जाए उसे क्या कहते हैं, विशेष कहते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है विशेष शब्द जो है इसका हो जाएगा विशिष्ट, ए सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला चोर का पर्यायवाची पूछा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी टू नंबर, बिजली का पर्यायवाची दामिनी होता है, ऑप्शन डी। चंद्रहास का पर्यायवाची हो जाएगा तलवार, ऑप्शन बी। इसमें वसुधा का पर्यायवाची पूछा है पयस्विनी, ऑप्शन डी। हुतास का पर्यायवाची पूछा गया है तो अग्नि, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स का हो जाएगा इसमें चंचरीक का पर्यायवाची भ्रमर, ऑप्शन बी। तिमिर का पर्यायवाची है अंधकार। जीव का पर्यायवाची है रसना, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है अपर्णा शब्द का पर्यायवाची है पार्वती और पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है पूछा गया है तो अचल, अचल नहीं, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से हिंदी के हमने पूरे साठ क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। आप लोग इसको मिला लीजिए और बताइए कि आउट ऑफ सिक्सटी आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। यदि आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या हमने डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दे रखा वहाँ पर भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल से जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
ये study material Allahabad high court R O A R O के लिए बहुत बेहतरीन स्टडी मटेरियल है, इसको हमने खुद लिखा है, इसको आप ले सकते हैं। उसके लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें।